नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC Cracker में। तो उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड में एक नई वैकेंसी निकाली गई है जो कि दो सौ छप्पन पोस्टें हैं और इसमें ये चिकित्सा प्रभारी आयुर्वेदिक और यूनानी की रहने वाली है, ठीक है। तो अभी आयोग ने सिर्फ दो सौ छप्पन पोस्टें निकाली है, तो सोलह सौ पोस्टें निकालने वाला है टोटल, ठीक है, उत्तराखंड चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड। तो अभी आप देख लीजिए कि किस तरह से आपको जो है फॉर्म फिल करना है, कब से अप्लाई करना है और सिलेबस क्या रहने वाला है, क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, क्या एज लिमिट रहने वाली है, ये सब डिटेल में हम बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं ये जो रहने वाली वैकेंसी चिकित्सा अधिकारी की रहने वाली आयुर्वेदिक और यूनानी में, ठीक है। तो एक पद इसमें आपका जो रहने वाला है प्रबंधक स्टेट फार्मेसी का भी रहने वाला है और एक प्राकृतिक चिकित्सा का भी रहेगा, ठीक है। तो पद का विवरण हम देख लेते हैं। सबसे पहले पद नाम रहेगा जो है चिकित्सा अधिकारी, ठीक है, आयुर्वेदिक का ये है और वेतनमान आपका काफ़ी अच्छा रहने वाला है लेवल टेन का, ठीक है, लेवल टेन का आपका लेवल वेतनमान रहेगा। कुल पद आप यहाँ देख सकते हैं। और इसके बाद है चिकित्सा अधिकारी यूनानी बैकलॉग, ठीक है, इसमें सिर्फ एक पद है। और चिकित्सा अधिकारी योग प्राकृतिक चिकित्सा, ठीक है, इसमें आपका सिर्फ एक पद है जो कि है जनरल का। इसके बाद है प्रबंधक स्टेट फार्मेसी, ये भी आपका सिर्फ एक पद है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो पद रहने वाले आपके चिकित्सा अधिकारी आयुर्वेदिक के रहने वाले हैं जो कि है, ठीक है, ढाई सौ से ऊपर, ठीक है। लेवल टेन की ये जो है वैकेंसी रहेगी अनुसूचित जाति का, उसी तरीके से देख सकते हैं आप। इसके बाद सीधे देख लेते हैं कि किस तरीके से जो है, तो लेवल टेन की ये वैकेंसी रहने वाली है। सभी लोग इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ तक इसका जो है वेतनमान रहेगा, ठीक है। बात कर लेते हैं आयु। आयु सीमा जो रहने वाली है आपकी एक इक्कीस से बयालीस वर्ष होनी चाहिए निर्धारित आयु गणना की, ठीक है, एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस को होनी चाहिए। अभ्यर्थी की आयु एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस को न्यूनतम इक्कीस वर्ष और अधिकतम बयालीस वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें आपका आरक्षण भी मिलेगा, पाँच साल की जो छूट मिलती है और जो ये रहता है वो भी रहेगा, ठीक है। तो अब पार्ट शैक्षणिक योग्यता देखें तो हम सबसे पहले साधारण ग्रेड चिकित्सा अधिकारी आयुर्वेदिक की जो रहने वाली है, इसमें आपको या तो, ठीक है, स्नातक होना चाहिए, ठीक है, आयुर्वेदिक से उपाधि होनी चाहिए किसी भी विश्वविद्यालय से, या भारतीय चिकित्सा परिषद उत्तराखंड आयुर्वेदिक से पाँच साल का, ठीक है, पाँच साल या साढ़े चार साल का उपाधि होनी चाहिए, ठीक है। या तो उत्तराखंड चिकित्सा प्रभारी, ठीक है, उत्तराखंड चिकित्सा परिषद, ठीक है, उत्तराखंड से वैद्य या हकीम के रूप में पंजीकरण आपका जो है रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, या राज्य में आयुर्वेदिक यूनानी एलोपैथी चिकित्सा या, ठीक है, औषधि कम से कम छः माह का, ठीक है, अनुभव, मतलब जो एक्सपीरियंस लगता है, और एक साल की इंटर्नशिप होनी चाहिए। मतलब इनमें से आपका एक पॉइंट होना चाहिए, ठीक है। ये हो गया आपका किसके लिए, चिकित्सा अधिकारी के लिए ग्रेड, ठीक है, आयुर्वेदिक से। और इसके बाद देख लेते हैं चिकित्सा अधिकारी यूनानी के लिए। इसमें जो है आपका जो है बीए, जिसका बीए आपका अगर आयुर्वेदिक से है वो भी आप आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मतलब आयुर्वेदिक से आपका होना चाहिए सब्जेक्ट। इसके बाद सभी में एक ही मांगा गया है, ठीक है। इसके बाद है प्रबंधक स्टेट फार्मेसी, इसमें आपका आयुर्वेदिक या यूनानी से क्या होनी चाहिए, उपाधि होनी चाहिए या आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है। आयुर्वेदिक का डिप्लोमा भी चलेगा, ठीक है। इसके बाद आपके बाद अधिमान जो रहेगा आपका, ठीक है, प्रदेशक सेना में न्यूनतम ए दो वर्ष से अवैध सेवा हो, ठीक है। तो इसमें आपको एनसीसी स्टेट, ठीक है, एनएसएस का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। या पाठ्यक्रम क्या रहने वाला है वो देख लेते हैं। तो पहले देख लेते हैं ऑनलाइन आवेदन आपको किस तरीके से करना होगा, ठीक है। तो Ukmssb की वेबसाइट में जाके आपको ऑनलाइन जो रहने वाला है आपका सोलह तारीख से हो जाएगा और अंतिम जो रहेगा पाँच अप्रैल तक आप कर सकते हैं, ठीक है। तो सीधे आपको ऑनलाइन सबमिट करना होगा। ऑनलाइन आपको कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन प्रोफाइल में जाना है, आपको एप्लीकेशन सबमिशन में करके फाइनल सबमिशन कर लेना होगा, ठीक है। तीन स्टेप्स में रहेगा और आपको अपनी फ़ोटो सभी कुछ अपलोड करना होगा। फ़ोटो का जो साइज़ रहने वाला है वो बीस के बी से लेके पचास के बी तक होना चाहिए और स्कैन करके अपने सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लेंगे, ठीक है। तो इसके बाद आप सीधे देख लेते हैं कि किस तरीके से जो है सिलेबस रहेगा। तो परीक्षा पाठ्यक्रम देखा जाए तो चिकित्सा अधिकारी यूनानी और आयुर्वेदिक का, ठीक है, तो इसमें आपको सौ नंबर की परीक्षा रहने वाली है और बी बी ए एम एस, ठीक है, बी एम एस परीक्षा दस अंक आपको समस्त प्रोफेशनल के आधार पर पचास प्रतिशत से, ठीक है, फिफ्टी फोर प्रतिशत तक पाँच अंक दिए जाएंगे, ठीक है, पचपन अंक प्रतिशत उससे अधिक, मतलब आपको जो है इसमें स्क्रीनिंग टाइप की होगी और एमडी को दस अंक दिए जाएंगे। अनुभव, ठीक है, बीस अंक मिलेंगे, पूर्ण एक वर्ष हेतु दो अंक, अधिकतम बीस अंक, ठीक है। अनुभव राज्य केंद्र, ठीक है, मतलब आपने कहीं भी प्रैक्टिस करी होगी या आप अगर आपकी वो रही होगी तो आप मान्य रहेंगे, ठीक है। निजी क्षेत्र का अनुभव मान्य नहीं होगा, अगर आपने प्राइवेट करा होगा तो वो मान्य नहीं रहेगा, अगर सरकारी संस्थान से करा होगा तो वो ही मान्य रहेगा। मौखिक आपका बीस नंबर का जो है मौखिक रहेगा और साठ नहीं साठ अंक का आपका जो है मौखिक रहेगा। इसके बाद यदि चिकित्सा अधिकारी आयुर्वेदिक परीक्षा के अंतर्गत पंद्रह सौ से अधिक आवेदन पत्र प्राप्त होते हैं तो यहाँ साक्षरता साक्षर के अनुभव, ठीक है, अभ्यर्थी को छटनी हेतु दो घंटे की दो घंटे की सौ अंक की आयुर्वेदिक विषयों से संबंधित प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, ठीक है। अगर पंद्रह सौ से ज़्यादा अभ्यर्थी अगर सेलेक्ट होते हैं तो उनको क्या है, स्क्रीनिंग की जाएगी और एग्ज़ाम भी लिया जाएगा। एग्ज़ाम जो रहेगा आपका सिलेबस जो आपका सब्जेक्ट वाइज है उस हिसाब से ही आपका जो है सब्जेक्ट रहेगा, ठीक है। प्रारंभिक परीक्षा में National Commission of Indian Scheme of Medicine द्वारा, ठीक है, नियमावली जारी पाठ्यक्रम के आधार पर प्रश्न का निर्धारण किया जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा का, ठीक है, प्रश्न पत्र हिंदी तथा अंग्रेजी दोनों भाषाओं में तैयार किया जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा दो घंटे की अवधि जिसमें सौ अंक का रहेगा और एक बट्टा चार की आपकी जो है नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ठीक है।
कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा और यही है आपका सिलेबस, ठीक है। अभी डिटेल वीडियो हम बनाएंगे सिलेबस के रिगार्डिंग, अभी मोटा-मोटा आपको बता देते हैं कि किस तरीके से जो है रहने वाला है। बहुत जल्द आपके लिए एक डिटेल वीडियो लाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।